हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल Rohini क्लासेस में। तो आज हम क्लास नाइन्थ की अर्थव्यवस्था का CHAPTER-3 का PART-4 देखने जा रहे हैं, जिसका नाम है निर्धनता एक चुनौती। देखिए, पिछला जो पार्ट है ना, उसी में मैं, अ, सारी चीज़ें पढ़ा देती, लेकिन एक्चुअली में क्या है कि स्टोरेज फुल हो गया था फ़ोन का, इस वजह से जो है अपने आप वो सेव हो गया, तो इसलिए मुझे ये वाला पार्ट बनाना पड़ रहा है, क्योंकि अभी इसमें चीज़ें रह रही हैं, अभी इसके क्वेश्चन आंसर रह रहे हैं, भावी चुनौतियों के बारे में बात करना है। ठीक है, हमने निर्धनता देख चुके हैं हम, और जो है हमने निर्धनता का अनुमान कैसे लगाया जाता है, निर्धनता रेखा क्या होती है, ठीक है, निर्धनता को हट, जो है कम करने के लिए या फिर कह लीजिए हटाने के लिए कौन-कौन से कार्यक्रम लाए जा रहे हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हम स्टडी कर चुके हैं और आज एंड होना है इस चैप्टर का। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अब हम बात करेंगे भावी चुनौतियों के बारे में। देखिए, भारत में निर्धनता में निश्चित रूप से गिरावट आई है, लेकिन प्रगति के बावजूद ना निर्धनता उन्मूलन जो है भारत की एक सबसे बाध्यकारी चुनौती है, सबसे बड़ी चुनौती है कि हमें जो है गरीबी को कैसे कम करना है। ठीक है, ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों और विभिन्न राज्यों में निर्धनता में व्यापक असमानता है। जैसे कि हमने पिछले वीडियो में देखा है कि किस प्रकार जो है बिहार, असम, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, इन सब जगह जो है कितनी गरीबी है और केरल वगैरह राज्यों में कम गरीबी है। तो इस प्रकार ना कैसे जो है व्यापक असमानता को कम करना है, तो कुछ सामाजिक और आर्थिक समूह जो है निर्धनता के प्रति अधिक असुरक्षित है। अब देखिए, आशा की जा रही है कि निर्धनता उन्मूलन में, यानी कि निर्धनता उन्मूलन को समझ रहे हैं, निर्धनता उन्मूलन का मतलब ये है कि बहुत कम करना या फिर निर्धनता गरीबी को खत्म करना। ठीक है, अगले 10 से 15 वर्षों में अधिक प्रगति होगी और यह मुख्यतः उच्च आर्थिक समृद्धि, सर्वजनीन निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा पर जोर। आप सभी को पता है कि हमारे मूल अधिकार में शामिल कर लिया गया है निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा को। 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए free and compulsory education provide कराया जाएगा ताकि लोग शिक्षित हो, बच्चे शिक्षित हो। ठीक है, जनसंख्या विकास में गिरावट, महिलाओं और समाज के आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के बढ़ते सशक्तिकरण के कारण ये जो है संभव हो पाएगा। ठीक है, जाहिर सी बात है, आप सभी को पता है कि आज हमारे यहाँ महिलाएँ जो हैं पुरुषों के मुकाबले बहुत कम शिक्षित हैं। तो जब तक महिलाएँ सशक्त, सशक्त नहीं होंगे, शिक्षित नहीं होंगी, तो कैसे संभव होगा? एक देश निर्धन बना ही रहेगा। एक देश का विकास डिपेंड करता है ना वहाँ पे रहने वाले लोगों के या मानव संसाधन के, तो मानव संसाधन में महिलाएँ भी आती हैं। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिए। अब देखिए, लोगों के लिए ना निर्धनता की आधिकारिक परिभाषा उनके केवल एक सीमित भाग पर ही लागू होती है। अब देखिए, यह न्यूनतम जीवन निर्वाह के उचित स्तर की अपेक्षा जीवन निर्वाह के न्यूनतम स्तर के विषय में है। अब देखिए, अनेक बुद्धिजीवियों ने ना इसका समर्थन किया है कि निर्धनता की अवधारणा का विस्तार मानव निर्धनता जो है निर्धनता तक कर देना चाहिए। अब देखिए, हो सकता है कि बड़ी संख्या में लोग अपना भोजन जुटाने में समर्थ हों, लेकिन क्या उनके पास शिक्षा है, क्या उनके पास घर है, क्या उनके पास स्वास्थ्य सुविधाएं हैं, या फिर रोजगार की सुरक्षा है, या आत्मविश्वास है, क्या वे जाति और लिंग आधारित भेदभाव से मुक्त हैं, क्या वे बाल श्रम की प्रथा से अब भी प्रचलित हैं? तो ये सारी चीज़ें जो है क्वेश्चनिंग है, ठीक है, क्योंकि बस भोजन बस प्राप्त कर लेना ये निर्धनता को कम करना नहीं होता है, उनके पास जो है बेसिक सुविधाएं तो होनी ही होनी चाहिए ना, ये चीज़ बात हो रही है। अब देखिए, विश्वव्यापी अनुभव ये बताते हैं ना कि विकास के साथ निर्धनता की परिभाषा भी बदली है। अब देखिए, निर्धनता उन्मूलन जो है ना हमेशा एक गतिशील लक्ष्य रहा है, एक स्टेबल लक्ष्य नहीं रहा है, हमेशा गतिशील। अब ये देखिए, आशा ये है कि हम अगले दशक के अंत तक सभी लोगों को केवल आय के संदर्भ में न्यूनतम आवश्यक आय उपलब्ध करा सकेंगे, ठीक है, यानी कि एक व्यक्ति इतना उसका आय हो सके कि वे अपने परिवार का भरण पोषण कर सके, अपने परिवार के बच्चों को शिक्षा प्रदान कर सके, स्वास्थ्य सुविधाएं मुहैया करा सके उन्हें, तो इतनी आय तो होनी ही होनी चाहिए, ये एक्सपेक्ट करना ही करना होगा, ठीक है, और ये चीज़ें गवर्नमेंट को करनी ही चाहिए। तो सभी को स्वास्थ्य सेवा, शिक्षा और रोजगार सुरक्षा उपलब्ध कराना, लैंगिक समता और निर्धनों के सम्मान जैसी बड़ी चुनौतियां हमारे लक्ष्य होंगे और ये अभी और बड़े काम होंगे, ठीक है। इस चैप्टर का सारांश भी देख लेते हैं। देखिए, हमने इस अध्याय में क्या देखा, निर्धनता के अनेक आयाम हैं, इसे सामान्यतः निर्धनता रेखा की अवधारणा के द्वारा मापा जाता है और इस अवधारणा के द्वारा हमने निर्धनता के मुख्य वैश्विक और राष्ट्रीय प्रवृत्तियों का विश्लेषण किया है। हाल ही के वर्षों में निर्धनता जो है किस प्रकार कम हुई है, ये भी चीज़ें हमने देखी हैं, ठीक है। और इसी प्रकार चुनौतियाँ भी बढ़ती जा रही हैं, क्यों? क्योंकि विद्वान लोग इस अवधारणा का मानव निर्धनता में विस्तार कर रहे हैं, ठीक है। अब आइए बात आती है क्वेश्चंस की। तो क्वेश्चन जब तक नहीं लगाएंगे तब तक हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होना है, तो इसलिए क्वेश्चन जो है ना वो फीडबैक है, ठीक है। क्वेश्चन का आंसर करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो चलिए क्वेश्चंस देख लेते हैं। अब देखिए, हमारा पहला क्वेश्चन है, भारत में निर्धनता रेखा का आकलन कैसे किया जाता है? जैसे कि आप सभी को पता है कि निर्धनता को मापने के लिए आय और उपभोग स्तरों पर आधारित एक सामान्य पद्धति का प्रयोग किया जाता है। देखिए, भारत में निर्धनता रेखा का निर्धारण करते समय जीवन निर्वाह के लिए खाद्य आवश्यकता, कपड़े, जूते, ईंधन, प्रकाश, शैक्षिक एवं चिकित्सा संबंधी आवश्यकताओं आदि को मुख्य माना जाता है, ठीक है। यानी कि इन भौतिक मात्राओं को ना रुपयों में उनकी कीमत से गुणा कर दिया जाता है। तो निर्धनता रेखा का आकलन करते समय खाद्य आवश्यकता के लिए वर्तमान सूत्र वांछित जो है, जो कि मैंने आपको बताया था, कैलोरी आवश्यकताओं पर डिपेंड है, यानी कि ग्रामीण में 24 कैलोरी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन और नगरीय क्षेत्रों में कितनी कितनी 2100 कैलोरी जो है कैलोरी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन, ठीक है। चूँकि ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोग अधिक शारीरिक कार्य करते हैं तो इसलिए उन्हें कैलोरी की भी ज़्यादा आवश्यकता है और शहरों में अपेक्षाकृत कम, ये चीज़ ध्यान रखेंगे, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, क्या आप समझते हैं कि निर्धनता आकलन का वर्तमान तरीका सही है? अब देखिए क्या है ना, वर्तमान निर्धनता अनुमान जो है कार्य पद्धति परवा जो है पर्याप्त निर्वाह स्तर की अपेक्षा न्यूनतम निर्वाह स्तर को महत्व देती है। सिंचाई हरित क्रांति के फैलाव ने कृषि के क्षेत्र में कई नौकरियों के अवसर दिए, लेकिन भारत में इसका प्रभाव कुछ ही भागों तक सीमित रहा। तो सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्रों में उद्योगों ने नौकरी के अवसर दिए, लेकिन ये नौकरी लेने वालों की अपे जो है अपेक्षा काफ़ी कम है ये, ठीक है, क्योंकि जनसंख्या तो ज़्यादा है ना, ये चीज़ है। तो निर्धनता को ना विभिन्न संकेतकों द्वारा जाना जा सकता है। अब जैसे देखिए, अनपढ़ता का स्तर, कुपोषण के कारण, ठीक है, सामान्य प्रतिरोधक क्षमता की कमी, स्वास्थ्य सेवाओं पे जो है कम पहुंच, नौकरी के कम अवसर, पीने के पानी की कमी, सफाई व्यवस्था। तो ये जो सामाजिक अपवर्जन और असुरक्षा के आधार पर निर्धनता का विश्लेषण अब सामान्य है, ठीक है, ये चीज़ है। अगला क्वेश्चन है, भारत में 1973 से निर्धनता की प्रवृत्तियों पर चर्चा करें। देखिए बात करते हैं अगर 1973 की, तो 55% से जो है 55% से वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में 36% जो है एक महत्वपूर्ण गिरावट आई निर्धनता में, और वर्ष 2000 में निर्धनता रेखा के नीचे निर्धनों का अनुपात और भी गिरकर 26% आ गया। तो यदि यही प्रवृत्ति रही ना, तो अगले कुछ वर्षों में जो है निर्धनता रेखा के नीचे लोगों की संख्या 20% से भी नीचे आ जाएगी। लेकिन अब अगर मैं अगर प्रेजेंट डेटा की बात करूँ तो कोविड नाइन्टीन का दौर है, जीडीपी हमारी माइनस में चली आ गई। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि आर्थिक समृद्धि और निर्धनता जो है एक दूसरे से कोरिलेटेड है, आर्थिक समृद्धि बढ़ेगी तो निर्धनता घटेगी, ठीक है, तो ये चीज़ है। तो अब हमारी आर्थिक समृद्धि क्या होती है, प्रति व्यक्ति आय और जीडीपी ज़्यादा होगी तो आर्थिक समृद्धि बढ़ेगी। तो अब भाई अब आप, आपको मैंने बताया कि इस समय जो है जो है तिमाही आई है रिपोर्ट की माइनस में आ गई है जीडीपी हमारी माइनस तेईस दशमलव नौ, जीरो से भी नीचे आ गई है। तो आर्थिक समृद्धि तो बढ़ना अब फिक्स है नहीं, तो गरीबी जाहिर सी बात है बढ़ेगी। हाँ, लेकिन जिस प्रकार जो है 1973 के बाद उल्लेखनीय कदम हो रहे थे गरीबी के प्रति, 55 से 36, 36 से फिर गिरकर 26 आ गई, फिर 26 से गिरकर अगर ऐसे ही चलता रहता ना तो ज़रूर गरीबी मिट जाए। लेकिन अभी अग-, मेरे, अगर आप मेरे अनुसार बात करें तो अभी जो है गरीबी को मिटाना पॉसिबल नहीं है। अभी तो इवन मैं अगर बात करूँ बेरोजगारी की ना, तो बेरोजगारी भी बढ़ के बहुत ज़्यादा हो चुकी है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में निर्धनता में अंतर्राज्य असमानताओं की एक विवरण प्रस्तुत करें। देखिए भारत में निर्धनता के ना बहुत सारे कारण हैं। सबसे पहला अगर कारण की बात करें, सबसे पहला कारण मैंने आपको बताया था औपनिवेशिक सरकार, अंग्रेजों के शासन। अंग्रेज जब शासन कर रहे थे तो क्या था, उन, उन लोगों ने क्या किया, उन लोगों ने पारंपरिक हस्तशिल्पकारी को नष्ट कर दिया, वस्त्र जैसे उद्योगों के विकास को हतोत्साहित किया, विकास दर धीमी कर दी, ठीक है, जिसके परिणाम से स्वरूप क्या हुआ, रोजगार के अवसर घटे और आय की वृद्धि दर भी घट गई। दूसरा कारण क्या है, भारतीय सरकार दो बातों में असफल रही। पहली बात, आर्थिक समृद्धि को प्रोत्साहन और जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण, जो कि निर्धनता चक्र को जो है स्थिर करते हैं, कम नहीं करते, ठीक है। तीसरी चीज, सिंचाई और हरित क्रांति में रोजगार के अवसर तो सृजित हुए, लेकिन ये भारत के सभी भागों में नहीं हो पाए, ये चीज कारण है, ठीक है। चौथा कारण, छोटे किसानों को बीज, उर्वरक, कीटनाशक जैसे कृषि आगतों की खरीदारी के लिए धनराशि की जरूरत होती थी। चूंकि वो निर्धन है, ठीक है, तो वे कर्ज लेते हैं, कर्ज लेते हैं तो वे निर्धनता के दुष्चक्र में फंसते चले जाते हैं, वो ऋणग्रस्त होते जाते हैं, क्योंकि साल दर साल कृषि में उतनी उत्पादकता हो नहीं पाती और वे ऋण लेते जाते हैं, ऋण चुका पाते नहीं हैं। तो ये जो है ऋणग्रस्तता जो है ना, वो निर्धनता का कारण और परिणाम दोनों है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। पांचवा कारण क्या है? आय की असमानता। मैंने जैसे आपको बताया कि गरीब और गरीब होता जा रहा है, अमीर और अमीर होता जा रहा है, इनके बीच की खाइयाँ पाटने का नाम ही नहीं ले रही हैं। तो आय की असमानता जो है ना, वो भारत में निर्धनता का एक प्रमुख कारण है। इसका मुख्य कारण है भूमि और अन्य संसाधनों का असमान वितरण। आप जैसे देखते होंगे कि घर में बेसिक नीड की चीज़ें जो है किसी के पास नहीं है, तो किसी के पास जो है कोई खाना फेंक रहा है, कोई चीज़ें जो है किसी के पास बहुत ज़्यादा संसाधन है और किसी के पास बिल्कुल संसाधन ही नहीं है। तो ये चीज़ों की असमान वितरण है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, उन सामाजिक और आर्थिक समूहों की पहचान करें जो भारत में निर्धनता के समक्ष निरुपाय हैं, ठीक है। तो क्या है ये, देखिए, जो सामाजिक समूह ना निर्धनता के प्रति सर्वाधिक असुरक्षित है, वे कौन है? वे या तो एसटी है, या तो एससी है, या तो अनुसूचित जाति है, या जनजाति के परिवार है। और इस प्रकार ना आर्थिक समूहों में सर्वाधिक असुरक्षित समूह ग्रामीण कृषक श्रमिक परिवार और नगरीय अनियत मजदूर परिवार है। और इसके अतिरिक्त महिलाएं, वृद्ध लोग, बच्चियों को अधि निर्धन माना जाता है। क्यों? क्योंकि उन्हें सुव्यवस्थित जो है सुव्यवस्थित ढंग से परिवार के उपलब्ध संसाधनों तक पहुंच से वंचित रखा जाता है। ये चीज़ ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में अंतर्राज्यीय निर्धनता में विभिन्नता के कारण बताइए। देखिए, आप सभी को जैसे कि मैंने बताया एक चार्ट के थ्रू कि भारत के प्रत्येक राज्य में निर्धन लोगों का अनुपात एक समान नहीं है। जहाँ पे हमने केरल में देखा है कि 7.1% निर्धनता का रेट है, वहीं आप देखिए बिहार में 37.9% जो है रेट था, ठीक है। तो 1970 के दशक में ना प्रारंभ से राज्य स्तरीय निर्धनता में सुदीर्घकालिक कमी हुई है। तो क्या है ना कि निर्धनता कम करने में ना सफलता की दर जो है विभिन्न राज्यों में अलग-अलग है, ठीक है। 20 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में निर्धनता अनुपात राष्ट्रीय औसत से कम है। अब आप ये देख लीजिए। अब दूसरी ओर निर्धनता अब भी आप देख लीजिए बिहार, उड़ीसा, असम, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश में गंभीर समस्या बनी हुई है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। तो अनाज का सर्वाधिक वितरण, मानव संसाधन विकास पर अधिक ध्यान, अधिक कृषि विकास, भूमि सुधार के उपायों पर जो है निर्धनता को कम करने में सहायता मिली है, ये चीज़ है।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, वैश्विक निर्धनता की प्रवृत्तियों पर चर्चा कीजिए। देखिए क्या है ना कि विकासशील देशों में ना अत्यंत आर्थिक निर्धनता में रहने वाले लोग जो हैं विश्व बैंक की परिभाषा के अनुसार कितना बताया था मैंने, 1.9 डॉलर से कम पर जीवन निर्वाह करने का अनुपात जो है 1990 में 28% से गिरकर 2001 में ना 21% हो गया और 1980 में वैश्विक निर्धन के उल्लेखनीय गिरावट आई, लेकिन इसमें ना बृहद क्षेत्रीय भिन्नताएं आई। देखिए तीव्र आर्थिक प्रगति हुई, मानव संसाधन विकास में बृहद निवेश के कारण चीन और दक्षिण पूर्व एशिया के देशों ने अपनी निर्धनता में विशेष कमी लाई, लेकिन भारत में ये प्रभाव थोड़ा कम नजर आता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, निर्धनता उन्मूलन की वर्तमान सरकारी रणनीति पर चर्चा कीजिए। देखिए क्या है ना कि सरकार ने बहुत सारी ऐसी नीतियाँ लाई हैं जो दो चीज़ों पे डिपेंड करती है। सबसे पहली चीज़ है आर्थिक समृद्धि को प्रोत्साहन, यानी कि विकास की उच्च दर ने निर्धनता को कम करने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि 1980 के दशक में जो है आर्थिक समृद्धि की दर जो है विश्व में सबसे अधिक रही, तो समृद्धि दर 1970 के दशक में 3.5 से बढ़कर 1980-90 में जो है 6% तक पहुंच गई। तो इससे ये बात तो स्पष्ट हो जाती है कि आर्थिक समृद्धि और निर्धनता उन्मूलन के बीच ना एक घनिष्ठ संबंध है। घनिष्ठ संबंध हो भी क्यों ना, अब आप ये बताओ कि जीडीपी बढ़ेगी, पर कैपिटा इनकम यानी कि प्रति व्यक्ति आय बढ़ेगी, तो क्या होगा? जाहिर सी बात है कि गरीबी कम होगी। तो इनके बीच जो है घनिष्ठ संबंध है। तो आर्थिक समृद्धि जो है अवसरों को व्यापक बना देती है, मानव विकास में निवेश के लिए ना आवश्यक संसाधन उपलब्ध कराती है। दूसरी चीज़ क्या है? दूसरी चीज़ ये है लक्षित निर्धनता निरोधी कार्यक्रम। तो सरकार ने ना निर्धनता को समाप्त करने के लिए कई निर्धन निरोधी कार्यक्रम चलाए हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया मनरेगा, प्रधानमंत्री रोजगार योजना। सॉरी मेरा गला फंस गया था तो मैं पानी पीने लग गई थी। तो ठीक है, ग्राम स्वराज स्वरोजगार योजना हो गया, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना हो गया, अंत्योदय योजना हो गया, ठीक है, और काम के बदले अनाज योजना, ये सारी योजनाएं हो गई। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखेंगे। आगे बात करते हैं, इनके संक्षेप में उत्तर देना है। मानव निर्धनता से आप क्या समझते हैं? देखिए मानव निर्धनता की अवधारणा ना केवल आय की कमी तक सीमित नहीं है। इसका अर्थ ये है कि किसी व्यक्ति को राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक अवसरों का उचित स्तर न मिलना, यानी कि अनपढ़ता, रोजगार के अवसर में कमी, स्वास्थ्य सेवा सुविधाएं, सफाई व्यवस्था में कमी, जाति लिंग भेद, ये सारी भी तो मानव निर्धनता के कारक है ना, ये चीज़ है। ठीक है, दूसरी चीज़, निर्धनों में भी सबसे निर्धन कौन है? अगर मैं बात करूं महिलाओं की, वृद्ध लोगों की, बच्चों की, तो ये जो है अति निर्धन माने जाते हैं। क्यों? क्योंकि इन्हें ना सुव्यवस्थित ढंग से परिवार में उपलब्ध संसाधनों की पहुंच तक वंचित रखा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 की मुख्य विशेषताएं क्या-क्या हैं? देखिए, सबसे पहली विशेषता के बारे में बात करूं अगर मैं, तो ये जो योजना है ना, ये 100 दिन के कार्य को सुनिश्चित करती है, यानी कि वर्ष के 365 दिनों में से 100 दिन कार्य देना ही देना है। ठीक है, दूसरी चीज, प्रारंभ में ना ये विधेयक प्रत्येक वर्ष देश में 200 जिलों और बाद में इस योजना का विस्तार 600 जिलों में किया गया। तीसरी चीज, प्रस्तावित रोजगार का एक तिहाई रोजगार जो है महिलाओं के लिए आरक्षित है। चौथी चीज, केंद्र सरकार जो है राष्ट्रीय रोजगार गारंटी कोष भी स्थापित करेगी और इसी के तर्ज पे राज्य भी राज्य जो है राज्य सरकार रा, राष्ट्रीय रोजगार गारंटी कोष स्थापित करेगी। तो इस कार्यक्रम के तहत जो है अगर आवेदक को ना पंद्रह दिन के अंदर रोजगार उपलब्ध नहीं कराया जाता तो उसे जो है दैनिक रोजगार भत्ते के हकदार माना जाएगा। तो चलिए यहीं समाप्त होता है ये वीडियो। कैसा लगा मेरा ये वीडियो जरूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर करें और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you very much guys. Video को शेयर कर दिया करो प्लीज़। आपकी आपसे एक मेरी एक रिक्वेस्ट रहती है कि शेयर कर दिया करो, ठीक है। Thank you very much.